हेलो एवरीवन, मैं हूं shivam Dwivedi और स्वागत करता हूं मैं आप सभी का अपनी इस क्लास में। आज की इस क्लास में हम आपको कक्षा 10 के गणित के पांचवें अध्याय, जिसका नाम है समांतर श्रेणियां, इस अध्याय की 5B Exercise के क्वेश्चन नंबर पहले को बताने वाले हैं। ये जो पहला क्वेश्चन हम आप लोगों को बताने वाले हैं, ये आपकी परीक्षा के साथ साथ आपकी प्रैक्टिस के लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस क्वेश्चन के माध्यम से आप सीखेंगे कि किसी श्रेणी को कैसे बनाते हैं और उस श्रेणी का जब हमें nवाँ पद दिया होता है तो कैसे श्रेणी को लिखा जाता है। nवाँ पद के बारे में अभी आप ज़्यादा नहीं जानते हैं, लेकिन धीरे-धीरे जब क्वेश्चंस को करेंगे तो आप सीख जाएंगे। तो क्या है कि शुरुआत करते हैं बिना टाइम को वेस्ट किए हुए। लिखा हुआ है कि ए वन बराबर तीन और ए एन बराबर तीन A N minus one plus दो, सभी एन माइनस वन के लिए क्या करना है, हमें प्रत्येक अनुक्रम के पांच पद लिखने हैं। अब ये अनुक्रम क्या है, जो आपको यहां से यहां तक ये लिखा हुआ दिख रहा है, ये हमारे पास है अनुक्रम, और इसके हमें पांच पद बनाने हैं। क्या बनाने हैं? पांच पद बनाने हैं और उसके बाद संगत श्रेणी को भी ज्ञात करना है। तो क्या करना है, यदि आपने पद निकाल लिए तो श्रेणी तो बस उसी आंसर को लिख दीजिए, श्रेणी बन जाएगी। कैसे करेंगे, एक क्वेश्चन को बहुत ही ध्यान से देखिएगा। तो क्या है कि सबसे पहला क्वेश्चन हम लोगों के सामने लिखा है, हम इसका एक एक पॉइंट आपको डिस्कस करके देंगे। तो पहला क्वेश्चन हम लोगों के सामने लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ लिखा है, ए एन बराबर तीन A N minus one plus का दो। बहुत ध्यान से देखिएगा, ये प्लस दो ऊपर है और एन माइनस वन थोड़ा नीचे लिखा हुआ है, ये ए के बटे में लिखा हुआ है। उसके बाद लिखा है एन ग्रेटर देन वन के लिए। देखिएगा, जिसके पास भी मनोहरे की बुक या फिर एनसीईआरटी की बुक है, यहां पे एक चिन्ह लगा होगा ऐसे बराबर का, उसे आप काट दीजिएगा, वो मिसप्रिंट हो गया है। तो क्या करना है, सिर्फ हमें एन ग्रेटर देन वन लगाना है। अब कुछ बच्चों के लिए समस्या ये है कि आखिर ये क्या लिखा हुआ है, तो हम आपको बता दें, इसका मतलब यह है कि n के जितने भी मान होंगे वो एक से ज्यादा होंगे, एक के बराबर भी नहीं होंगे। देखिए तीन चिन्ह होते हैं, एक ये पहला, उसके बाद ये दूसरा ऐसे, उसके बाद एक चिन्ह और होता है जिसको हम लोग ऐसे लिखेंगे, और होता है कि ऐसे लिखेंगे, और एक ऐसे। ये पांच प्रकार के चिन्हों को हमने लिख दिया। इसका मतलब यह है कि n ऐसे वन लिख दिया गया, यहाँ वन, यहाँ वन, यहाँ पे वन, सबको हम आपको समझा देते हैं। यहाँ है n के जितने भी मान होंगे वो एक से ज्यादा होंगे, जैसा कि दो तीन चार पांच छह। यहाँ लिखा हुआ है n के जो भी मान होंगे वो एक से ज्यादा भी होंगे और एक के बराबर भी होंगे। इसको समझ लीजिए, ये पहले हम आपको बता देते हैं क्या है। यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं कि एक तो बिल्कुल नहीं लिख सकते क्योंकि एक के बराबर का चिन्ह यहाँ पे नहीं लगा हुआ है। सिर्फ क्या हो सकता है, दो हो सकता है, तीन हो सकता है, चार हो सकता है, पांच हो सकता है, कुछ भी आगे गिनती हो सकती है। यहाँ पे क्या हो सकता है, एक भी हो सकता है क्योंकि एक के बराबर भी लिखा है, तो एक हो गया, दो हो गया, तीन हो गया, चार हो गया, पांच हो गया, डॉट डॉट आप बढ़ा के लिख सकते हैं। ये समझ में आ रहा होगा। उसके बाद n का जो मान है वो एक से छोटा होना चाहिए। एक से छोटा मतलब जीरो होना चाहिए, माइनस एक होना चाहिए, माइनस दो होने चाहिए, ऐसे लिखना चाहिए हम लोगों को। उसके बाद यहाँ क्या है, कि एक भी होना चाहिए और उसके छोटे मान भी होने चाहिए। तो मतलब क्या हुआ कि एक हो गया, जीरो हो गया, माइनस एक, माइनस दो, ऐसे आप लिख सकते हैं। और इसका मतलब तो क्या है, n सिर्फ और सिर्फ एक के बराबर ही है। तो उम्मीद है ये जरूर समझ में आया होगा। और अब हम इसकी शुरुआत करते हैं। तो क्या है कि इसको यहाँ पे पहले हम रब करते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है n और ये लिखा है ग्रेटर देन वन। इसका मतलब क्या है कि n के सबसे पहले आप मान लिख लीजिए। क्या है कि इसका मतलब ये हुआ एक, तो बिल्कुल नहीं लिखना है। क्या शुरुआत करनी है, दो से, दो, तीन, चार और ये पांच, क्योंकि हमें कहा कितने पद लिखने हैं, सिर्फ और सिर्फ पांच पद लिखने हैं। तो हम लोगों ने क्या लिख दिया, एक तो हमारा ए वन हो जाएगा जो यहाँ पे लिखा है, दूसरा ये, तीसरा ये, चौथा ये और पांचवा ये। हमें सारे क्वेश्चन में पांच से आगे नहीं जाना है। अब इसको हल कैसे करना है पहले उसको समझ लीजिए। तो हम लोग क्या लिखेंगे, एक क्वेश्चन समझ गए तो सारे कर लेंगे। तो क्या सबसे पहले ए एन का मान उतारेंगे, क्या है थ्री, फिर ए सफिक्स में लिखा हुआ है, सफिक्स मतलब इसके नीचे लिखा हुआ है एन माइ, एन माइनस वन। अब आपको करना क्या है, करना यह है कि n बराबर हमको रखना है दो। क्या लिखना है, n बराबर दो रखना है। तो क्या लिखेंगे हम लोग, n बराबर दो रखने पर, n बराबर क्या रखने पर, दो रखने पर। कहां रखना है, जहां जहां इस क्वेश्चन में n है। तो कर दीजिए ए टू, फिर उसके बाद ये तीन हो गया, a लिखा, n की जगह कितना है दो माइनस एक प्लस दो। समझ में आ रहा होगा। देखिए इसको इससे जोड़ घटा मत दीजिएगा, ये इसमें जुड़ेगा घटेगा नहीं, ये ऊपर लिखा हुआ है, बहुत ध्यान से लिखिएगा जैसे मैं लिख रहा हूं। फिर ये हो गया ए टू, ये क्या है तीन है, ए टू में से वन को माइनस करेंगे, इससे ये माइनस हो सकता है, तो क्या बचेगा ए वन बचेगा, और प्लस का कितना हो गया, प्लस का हो गया टू। अब क्या हुआ कि ये हो गया मेरा थ्री, ए वन का मान ऊपर दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है, तीन दिया हुआ। पहले क्वेश्चन को देखिएगा, इसमें तीन क्वेश्चन है, तो हम पहले आपको पहला बताएंगे, फिर दूसरा, फिर तीसरा। ए वन का मान कितना है, तीन है, तो हम लोग यहाँ कितना लिखेंगे, तीन लिखेंगे, और प्लस का कितना हो गया दो। देखिएगा तीन त्रिको कितना हो गया, तीन त्रिको हो गया नौ और प्लस दो, नौ दो कितने हो गए, ग्यारह हो गए। तो हम लोगों ने ए टू का मान निकाल लिया है, कितना निकाल लिया है, ग्यारह निकाल लिया है। इसी प्रकार क्या करना है हमें, तीन रखना है, चार रखना है और पांच रखना है। समझ में आ रहा होगा। अब क्या लिखेंगे, अब लिखेंगे n बराबर कितना रखने पर, n बराबर तीन रखने पर। तो लिखेंगे हम लोग n बराबर तीन रखने पर। अब क्या रखेंगे हम लोग, n बराबर तीन रखेंगे। तो क्या है हमारे पास इक्वेशन, क्या है, इक्वेशन है n a n, a n लिखेंगे, फिर लिखेंगे three a n minus one और प्लस का टू। क्या रखना है हम लोगों को, जहां जहां n है वहां वहां पे हम लोगों को तीन रखना है। तो क्या होगा, ए थ्री होगा, थ्री होगा, ए लिखा, n की जगह पे कितना रखना है, तीन माइनस एक प्लस का दो। तो क्या हुआ, थ्री हुआ, तीन में एक चला गया, कितना हुआ, ए टू हो गया, प्लस का दो हो गया। अब क्या हुआ, थ्री लिखेंगे, ए टू का मान यहां से देखकर बताइए कितना है, ग्यारह है, तो हम लोग यहाँ पे ग्यारह लिखेंगे, प्लस का दो लिखेंगे, तो कितना हो गया, ग्यारह या तैतीस, तैतीस और दो जोड़ देंगे कितना हो जाएगा, पैंतीस हो जाएगा। तो ए थ्री का मान कितना आ गया है, पैंतीस आ गया है। एक समझ गए तो सारे कर लेंगे, इसलिए बहुत आराम से समझने की कोशिश कीजिए। और यदि पहला क्वेश्चन समझ में नहीं आता है तो दूसरे को देखिए, दूसरा नहीं आता तो तीसरे को देखिए। अब क्या लिखेंगे, अब लिखेंगे n बराबर हम लोग कितना रखेंगे, चार रखेंगे। तो लिखेंगे n बराबर चार रखने पर, n बराबर कितना रखेंगे, चार रखेंगे। तो देखिए अब थोड़ा सा इसको हम डायरेक्ट करेंगे तो क्या लिखेंगे, ए फोर यहाँ पे लिखते हैं, उसके बाद लिख दिया गया थ्री, उसके बाद ए एन की जगह पे कितना रखना है हम लोगों को, चार रखना है, माइनस एक प्लस का दो लिखा गया। अब क्या हुआ, तीन, इसको घटाएंगे ए थ्री होगा प्लस का दो होगा, वहां से दिख रहा होगा। उसके बाद ये तीन हो गया, ए थ्री का मान ऊपर से कितना आया है पैंतीस और प्लस का दो। तो हम लोग इन दोनों को क्या करेंगे, बहुत ध्यान से देखिएगा, पैंतीस तिया कितना हो जाएगा, पैंतीस तिया एक सौ पांच और दो उसमें जोड़ देंगे कितना आ जाएगा, एक सौ सात आ जाएगा। तो ए फोर का मान कितना आ गया है, ए फोर का मान आ गया है एक सौ सात आ गया है। अब क्या करेंगे, n बराबर कितना रखेंगे, n बराबर हम लोग अब पांच रखेंगे। n बराबर कितना रखने पर, n बराबर पांच रखने पर तो क्या करेंगे, a लिखेंगे, पांच लिखेंगे, जहां जहां पे n था वहां वहां पे पांच रखेंगे, पांच माइनस एक प्लस का दो, थ्री लिखा, घटा देंगे ए फोर आएगा प्लस का दो होगा, तीन लिखा, ए फोर का मान कितना आया था, एक सौ सात आया है। एक सौ सात को हम लोग तीन से गुणा करेंगे तो उत्तर कितना आएगा, सात त्रिक इक्कीस, तीन सौ इक्कीस आएगा और प्लस का दो कितना आ गया, तीन सौ तेईस आ गया है, जो कितना हो गया है, ए फाइव हो गया है। अब क्या हो गया है हमारे पास, हमारे पास ये हो गया है ए वन का मान जो कि क्वेश्चन में दिया था, ए टू हो गया, ए थ्री हो गया, ए फोर हो गया, ए फाइव हो गया। टोटल कितने पद ज्ञात हो गए, पांच पद ज्ञात हो गए। तो ये पांचों पद हम लोगों ने निकाल लिया है। अब क्या करना है, इनकी श्रेणी बनानी है। तो सबसे पहले आप लिख दीजिए पांच पद, क्या लिख दीजिए, पांच पद। और कौन कौन से, ए वन है, ए टू है, ए थ्री है, ए फोर है और ए फाइव है। ए वन का मान ऊपर से देखकर बताएंगे कितना है, तीन है। ए टू का मान ग्यारह निकाला था आई थिंक, और उसके बाद ए थ्री का मान पैंतीस, ए फोर का मान एक सौ सात और उसका मान निकाल लिया है तीन सौ तेईस। ये हम लोगों ने पांच पद लिख दिए हैं। बस यही हमारी श्रेणी होगी और यही हमारे पांचों पद होंगे। उम्मीद है जरूर समझ में आ रहा होगा। अब हम बात करेंगे अपने दूसरे क्वेश्चन की, और देख सकते हैं आप पसीना कितनी तेज निकल रहा है, क्योंकि फैन को ऑन करेंगे तो यहाँ पे आपको बिल्कुल भी सुनाई नहीं देगा। तो इस तरीके से अब ये क्वेश्चन का जल्दी से आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इस क्वेश्चन के बाद हम आपको दूसरा क्वेश्चन भी बताएंगे। और वीडियो को लाइक और कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। हम चाहते हैं बस एक हज़ार सब्सक्राइबर, और मैंने बहुत कम कर दिया है कहना कि लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि बार-बार कहने से अच्छा नहीं लगता है, लेकिन फिर भी आपका हक जो भी है, वो जो मेरा हक है उसे आप ज़रूर करें, लाइक ज़रूर करें और कमेंट को ज़रूर करें। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। स्क्रीनशॉट लेने के बाद दूसरे क्वेश्चन को हम आपको बताते हैं।
अब दूसरा क्वेश्चन हम लोगों के सामने जो लिखा है हम उसे लिखते हैं। क्या लिखा हुआ है, ए एन का मान सबसे पहले लिखते हैं। ये जो ए एन का मान यहां से यहां तक दिया है, क्या दिया हुआ है, दिया है ए एन बराबर ए एन माइनस वन और अपॉन में क्या लिखा हुआ है, एन लिखा हुआ है। ऐसे ये क्वेश्चन हम लोगों के सामने दिया हुआ है। ये ए एन बराबर दिया है A N minus one upon N. तो इसे हम तीन हिस्सों में बांट देते हैं क्योंकि इतने हिस्सों में ही ये क्वेश्चन पूरा हो पाएगा। और इस चौ-, तीसरे क्वेश्चन में हम आपको थोड़ा सा बताएंगे क्योंकि शुरुआत में थोड़ा सा कठिन है और उसके बाद थोड़ा सा क्वेश्चन आसान हो गया। तो ये आप स्वयं करेंगे, लेकिन पहले हम हिंट जरूर देंगे। तो अभी तक पहले आप दूसरा क्वेश्चन देख लीजिए, इसके बाद तीसरे की बात करेंगे। तो क्या हुआ, हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले एन की वैल्यू लिखिए। यहाँ पे लिखा हुआ है कि ग्रेटर देन और इक्वल, दो वर्ड चीजें लिखी हैं। इसका मतलब एन का मान दो भी हो सकता है और दो से ज्यादा भी हो सकता है। तो क्या है, दो भी हो सकता है और दो से ज्यादा भी हो सकता है। जिस बच्चे को ये चीज समझ में नहीं आ रही हो वो हमें व्हाट्सएप पर मैसेज जरूर करें, हम बिल्कुल उसको समझाएंगे क्योंकि ये बेसिक है और आपको फिर बाद में दिक्कत होगी ये छोटी छोटी चीजें। तो ये क्या हो गया, हमने दो लिखा, तीन लिखा, चार और पांच लिखा। अब क्या करना है, आपको हल करना है और हल करने में शुरुआत कहां से करनी है, देखिए ए वन का मान दिया है और A two, A three, A four, A five, ये पांच पद हम लोगों को निकालने हैं। पहला दिया है, चार और निकालने हैं। तो क्या करेंगे, लिखेंगे हम लोग n बराबर कितना रखने पर, n बराबर हम लोग रखेंगे दो रख, रखने पर। तो क्या हो गया, n बराबर दो रखने पर, इसे हम लोग लिख देंगे। तो ये n बराबर दो कहाँ रखेंगे, इसमें रखेंगे तो हो जाएगा ए टू, और जहां जहां n है वहां वहां पे रखना है, तो क्या हो गया a, और उसके बाद ये हो गया दो माइनस एक, और n है तो इसकी जगह पे क्या लिखेंगे, बटे में दो। अब देखिएगा दो में एक चला गया तो क्या बचा, एक बचा, और बटे में कितना हो गया दो। अब आप देख रहे हैं कि a1 का जो मान है वो कितना है, माइनस एक है, तो ये हो गया माइनस का एक और बटे में दो, तो ये हो गया हमारे पास a2 का मान, और कितना हो गया है माइनस का एक बटा दो। अब आपको क्या करना है, n बराबर आपको रखना है तीन, n बराबर क्या रखने पर, तीन रखने पर। यदि छोटा और बड़ा आपको कोई भी समस्या हो रही हो कि मैं छोटा लिखता हूं तो आप बिल्कुल भी कमेंट करके बता सकते हैं। तो n बराबर कितना है, तीन हो गया है, तो क्या लिखा ए थ्री और ये हो गया a। आपको कहां क्या रखना है, जहां n है वहां पे कितना रखना है, वहां रखना है तीन, ये हो गया तीन। अब ये ऊपर तीन में एक चला गया, दो बचेगा और ये हो गया तीन। ए टू का जो मान है वो आपने कितना निकाला, माइनस का एक बटा दो। अब यहां समस्या होती है बच्चों के सामने, तो माइनस का एक बटा दो और पूरे के बटा कितना लिखा है, तीन लिखा है। इसको आप देख लीजिए, देखिएगा कभी कभी समस्या ये होती है कि ऐसे बरा, बटे का बराबर है उसका चिन्ह लगा होता है बटे का, और यहाँ कोई वैल्यू होती है, फिर उसके नीचे कोई वैल्यू होती है, फिर ये वैल्यू होती है, फिर ये वैल्यू होती है। यहाँ समस्या होती है कि क्या करें, तो देखिए हम आपको बताते हैं। यहाँ पे अगर ऐसा कुछ मिलता है तो आप इसको इससे गुणा करेंगे, और इसको इससे गुणा करेंगे। लेकिन पहले जब इसको इसको जब इससे गुणा करेंगे तो उसको लिखेंगे और इसको इससे गुणा करेंगे तो ऐसे लिखेंगे। क्या लिखेंगे, ऐसा कुछ मिल जाए तो लिखेंगे ए डी और बटे में बी सी, ऐसे लिखना है। तो ठीक उसी प्रकार यहां भी करना है। तो क्या है, बटे में एक है। जिनको भी समस्या हो वो इसको पलट कर लिख सकते हैं, जैसा कि मैं अभी लिखने जा रहा हूं। इसको उल्टा करके लिख दीजिए, कितना हो गया एक बटा तीन। देखिए वही बात हो गई। क्या हुआ कि मैंने इसको इससे गुणा कर दिया, दो तीन छह हो गया और एक एक कम कितना हो गया, माइनस का एक हो गया, माइनस का एक बटा छह। ये वैल्यू निकाल दी हम लोगों ने ए थ्री की। बस यही समस्या यहाँ पे होती है। अब ए थ्री हो गया, अब क्या करना है, ए फोर निकालना है और ए फाइव निकालना है। तो क्या करेंगे हम लोग, ए फोर और ए फाइव निकालेंगे। तो लिखते हैं कि एन बराबर कितना रखने पर, चार रखने पर। तो एन बराबर हम लोग अब कितना रखेंगे, चार रखेंगे। क्या लिखेंगे, ए फोर ए और फोर माइनस वन अपॉन में फोर। तो ये चार में एक चला जाएगा, कितना बचेगा, बचेगा तीन और ये चार। अब ए थ्री का वैल्यू आप देख सकते हैं कितना है, माइनस का एक बटा छह और बटे में कितना है चार। क्या करेंगे हम लोग, वही करेंगे जो अभी थोड़ी देर पहले किया था, गुणा कर दिया। तो एक बटा कितना हो गया, माइनस का चौबीस, ए फोर की वैल्यू आ गई है। ए फोर के बाद अब हम लोग निकालेंगे ए फाइव, तो मतलब एन बराबर कितना रखने पर, पांच रखने पर। और यदि क्लास मजेदार है, समझ में आ रही है तो कमेंट को जरूर करें ताकि अगली क्लास मैं जल्दी से लेकर आऊं। तो क्या हुआ, एन बराबर फाइव, तो क्या करेंगे ए फाइव और हम लोग लिखेंगे A five minus one upon में फाइव। क्या हुआ, A four upon five. A four का जो मान निकाला है हम लोगों ने वो निकाला है माइनस का एक बटा चौबीस और पूरे के बटे में कितना लिखा हुआ है, पांच लिखा हुआ है। अब हम लोग इसको क्या करेंगे, गुणा करेंगे। तो चौबीस को जब पांच से गुणा करेंगे तो कितना उत्तर आ जाएगा, एक सौ बीस आ जाएगा। तो ए फाइव बराबर कितना आ गया है, एक सौ बीस आ गया है। अब वही आप अपने आप स्वयं लिख लीजिएगा, पांच पद ए वन ए टू जैसा पहले क्वेश्चन में किया था, A one A two A three A four A five की वैल्यू लिख लीजिएगा, वही आपका क्या होगा, आंसर होगा। तो वो स्वयं कर लीजिएगा कि ए वन का मान एक साथ लिख लीजिएगा, फिर ए टू लिख लीजिएगा, फिर ए थ्री ए फोर और ए फाइव कॉमा लगाकर आप लिख लीजिएगा। उम्मीद है जरूर समझ में आ रहा होगा। अब इस क्वेश्चन का आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इस क्वेश्चन को जब आप स्क्रीनशॉट ले लेंगे तो थर्ड वाले इस क्वेश्चन की मैं थोड़ी सी हिंट दूंगा, उसके बाद का क्वेश्चन आप स्वयं करेंगे। अब ये क्वेश्चन सी हम लोगों के सामने जो लिखा है उसे हम देखते हैं, क्या लिखा हुआ है उसे लिख लेते हैं। क्या है, हमें ए वन का भी मान दो दे रखा है और ए टू का मान भी दो दे रखा है। मान लीजिए कोई एक लड़का है और उसका नाम है अमन, और एक कोई दूसरा लड़का है, मान लीजिए वो लड़की है, क्योंकि ए से मैं दूसरा नाम कैसे लाऊं, वो मान लीजिए हो गई आफरीन। अमन और आफरीन या आजाद हो सकते हैं, कुछ भी हो सकता है, सब मेरे बच्चों के नाम है जो कोचिंग के बच्चे हैं।
अमन हो गए, आफरीन हो गए और हो गई। उसके बाद क्या हो गया, ये दोनों बराबर है दो, यानी दोनों दो दो साल के हैं। क्या हुआ, अमन भी दो साल का है और आफरीन भी दो साल की है। इसका मतलब क्या है कि अमन और आफरीन दोनों आपस में क्या है, बराबर है। इस कॉन्सेप्ट को समझिए। इसका मतलब ए वन का मान भी दो है और ए टू का मान भी दो है, बस कंफ्यूज करने के लिए ऐसे लिख दिया गया। इसका मतलब क्या हुआ, अमन भी दो साल का और आफरीन भी दो साल की। भाई वाह, छोटे छोटे बच्चे और टेंथ क्लास में, बहुत बड़ी बात है। तो क्या हुआ कि ए वन बराबर दो और ए टू बराबर भी क्या हो गया, दो हो गया। कैसे लिखेंगे, अब हम लोग लिखेंगे ए एन की वैल्यू। ए एन की वैल्यू हो गई A N minus one minus का वन, और यहां लिखा है एन ग्रेटर देन टू। इसका मतलब ये हुआ कि अब हम लोग एन का मान दो नहीं ले सकते हैं। अब क्या करना पड़ेगा, अब दो से ज्यादा लेना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि यहां क्या बराबर का चिन्ह लगा है क्या? बिल्कुल भी नहीं लगा है। और इस पहले क्वेश्चन को जरूर देखिएगा, जो मैंने गोला बना दिया है यहाँ पे बुक में मिसप्रिंट था, उसे सही जरूर कर लीजिएगा। तो एन की वैल्यू मैं लिख देता हूं, एन, एन की जो वैल्यू होगी वो तीन होगी, चार होगी और पांच होगी, डॉट डॉट डॉट। अब क्या करना है, अब आपको एन बराबर तीन रखना है एक बार, फिर चार रखना है, फिर पांच रखना है, सिर्फ तीन वैल्यूज को ही निकालना है और दो वैल्यू यहाँ पे दे रखी हैं। तो क्या हुआ, अब इसे आप कैसे हल करेंगे मैं बता देता हूं। क्या करेंगे आप, एन बराबर आप तीन रखेंगे, एन बराबर चार रखेंगे, एन बराबर पांच रखेंगे। उत्तर मैं बता देता हूं, जब एन बराबर आप तीन रखेंगे तो आपका उत्तर आएगा एक, जब एन बराबर आप चार रखेंगे तो उत्तर आएगा जीरो, और एन बराबर जब पांच रखेंगे तो उत्तर आएगा माइनस वन। तो आपकी श्रेणी क्या बन जाएगी, जो श्रेणी के पांच पद बन जाएंगे वो बन जाएंगे। देखिए होमवर्क देना बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि यदि आप स्वयं प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो आपका जो कोर्स है वो कैसे तैयार हो पाएगा और आप सीख कैसे पाएंगे। इसलिए होमवर्क देना बहुत ही ज्यादा जरूरी है और मैं इसीलिए होमवर्क देता हूं। तो क्या हुआ, ए वन की वैल्यू भी दो हो जाएगी, ए टू की भी दो हो जाएगी। फिर उसके बाद मैंने कितना बताया था, एक बताया, फिर जीरो बताया और फिर माइनस एक बताया। ये पांचों आंसर इसके होंगे जिनको आपको हल करना है। और यदि आंसर हल हो जाते हैं तो भी कमेंट बॉक्स में मैसेज करना। आज बहुत सारी कमेंट्स हो गई हैं, इनको आप स्वयं कीजिए और कमेंट भी कीजिए। तो उम्मीद है ये क्लास समझ में आई होगी, और यदि क्लास समझ में आई है तो फिर आपका लाइक भी बनता है, और आप लाइक कीजिए हमारे वीडियो को और अधिक से अधिक शेयर कीजिए, और आप इसे अवश्य जरूर रेगुलर क्लास देखने के लिए इसे सब्सक्राइब भी कीजिए। तो उम्मीद है क्लास समझ में आई है। तब तक के लिए धन्यवाद, फिर मिलते हैं हम आपसे अगली क्लास में।